स्वागत ए स्टुडेंट्स आपका हमारे चैनल पर आजम करने वाले हैं कक्छा नौ का उप्चारात्मक सिक्षन कारे पुस्ति का गनित का कारे पत्रक तीन स्टुडेंट्स बहुत ही इंपोर्टेंट कारे पत्रक है Students, चलिए इसको पूरा solve करेंगे ये नए वाला कारे पत्रक है 24 वाला जिसमें हम सारे प्रश्णों को हल करेंगे डिटेल में तो देखते हैं Students कारे पत्रक नमबर 3 क्या कहता है संक्या संबंदी अफधारना है इसमें पूर्वग संक्या और वर्ग मुलर हमें वर्ग निकालना सीखना है जैसे कि हम पता है पूर्वग संक्या क्या होती है पूर्वग संक्या जैसे कि एक गुना एक एक दो गुना दो चार, तीन गुना तीन मतलब उसी संक्या को उसी संक्या से गुना करने पर जो संक्या प्राप्थ होती है वे पूनवग संक्या कहलाती है इस्टुडेंट्स ठीक है जिसमें देखिए इस्टुडेंट्स पहला परशन क्या है पूनवग संक्या इनमें से कौनसी है तो कौन सी हो जाएगी, 16 हो जाएगी, क्योंकि ये 4 गुना 4 करने पर 16 आता है, तो ये क्या हो जाएगा, बाउत्तर हो जाएगा, अगला देखिए, पूम वग संख्यां को सम्मू देखिए, इसमें students, यहाँ पर देखिए, दो नहीं होता है, ये 1, 4, 9, 3 है, इसमें देखिए अठारा नहीं है, और इसमें देखिए students चालिश नहीं है, तो students सबसे सटीक समू कौन सा हुआ, बाउ हुआ, एक चान नो, जिसमें तीनो है, तो बाउत्तर हो जाएगा, अगला देखिए, इनिमने शाननी को पूरा करना है students, 11, 11, 12, 12, 12, 12, 14, 13, 13, 13, 179, 169, 169 लेखिए यह 15 गुना 15, 225, 16 गुना 16, 256, 17 गुना 17, 288, 18, 1324, 19 गुना 19, 361, 20 गुना 20, 400, तो students देखिए, 12 गुना 12, 144 है, यदि आप से पुछा जाए, कि 144 का वर्ग क्या है, तो बारा होगा, मतलब की वर्ग का उल्टा होता है वर्गमूल इसका वर्गमूल पूछे का तो 12 लिखेंगे और 12 का वर्ग पूछे का तो 44 लिखेंगे ठीके students इसका संकेत होता है इस प्रकार से अगला देखे students साननी दी गई है जिसमें हमें गुनन खंडो को देखते हैं चार पूंसंक क्या है गुनन क क्या हुए दो गुना दो चार बार तीन का गुना करने पर आता है students देखिए 4 है दो स्कुाइर लिख सकते हैं उल्ला है दो की घात 4 लिख सकते हैं मतलब कि जितनी घाते हैं उत्ती बार गुना करना है 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 क्या आजाएगा 16 आजाएगा ठीक है श्टुट्स यह समझाने के नोट प्रत्ने किया है और एक चिछा समझाई यह श्टुट्स इसनों ने आपको वर्ग पूछ रहा है 16 का इस परकार से हम संकेत बनाते हैं आप फिर ब्रैकिट के ओपर आदा लिख देंगे तो अभी इसका मतलब यही होता है श्टुट्स ठीक है तो इससरा देखे श्टुट्स दो से पच्चिस का वर्ग मुल ग्याद करना है तो इसका संकेत लिख दिया है पहले क्या करेंगे स्टुट्स के अभाज्य गुननखन निकालेंगे दो सो पच्चिस में सबसे चोटी संक्या का भाग देंगे किसका जाएगा तीन का जाएगा कित्ती बार पिच्चित्तर बार पिच्चित्तर में तीन का जाएगा पत्चिस बार फिर 25 में तीन का नहीं जायेखा चार का नहीं, पांच का जायेखा पांच का लगाएंगे पांच बार फिर 5 पैंच पांच का एक बार ин जोडों, जितने भी हमारे अबाजी गुनन खनाएं इनको अलग लिग देंगे वर्गमुल के अंदर फिर इनके दो-दो के जोड़े बनाएंगे क्योंकि हमें वर्गमूल निकालना है students तो तीन गुना तीन पाँच गुना पाँच एक जोड़े में से एक संग्या भार आजाती है तो क्या होता है students ये जो चिन है ये वर्गमूल है ये हड़ जाता है एक संख्या भार निकालनी है दो मेंसे दो मेंसे एक संख्या भार तीन दो मेंसे एक संख्या भार पाँच क्या हुआ तीन पंजे पंदरा तो स्टुडेंट्स 225 का वर्गमूल क्या हो जाएगा स्टुडेंट्स 15 हो जाएगा इसी प्रकार से हमें आगे करना है निम्ण का वर्गमूल के हमें निकालना है निम्ण का वर्गमूल निकालना है पहला देखे क्या है आछ, जार सो है सबसे चोटी संग्या का भाग लगाएंगे दो का लगेगा, student क्या आजाएगा? 4050, फिर 2 का लगेगा कित्ता आजाएगा students 2025 2025 में सब्सक्राइच छोड़ी संक्या का भाग लगेगा 3 का, कित्ता आजाएगा 675, फिर 3 का लगाएगे 225, फिर 3 का लगाएगे 25, फिर 25 में 3 का नहीं जाएगा, 5 का जाएगा 5 बार, 5 है 5 का, 1 बार इन सबी अबाजय गुनन खंडों को हम अलग से उतार देंगे और 2-2 की जोड़े बनाएगे, 1 जोड़ा 2 जोड़ा, 3 जोड़ा, 4 जोड़ा इन में से 1 की संक्या भाग निकाल देंगे students 2 गुना, 3 गुना, 3 गुना, 5 कित्ता हो जाएगा 529, 529 मैं सबसे छोटी संक्या का भाग किसका जाता है सिर्फ 23 का जाएगा students ना 1 का जाएगा, ना 2 का, 3 का, 4 का, 5 का, 6 किसी का नहीं जाएगा, सीधा 23 का जाएगा तो 23 में 23 का एक बार जाएगा फिर 23 का दोबारा 23 में लगाएगा, एक बार तो इस चुडेंट के आजएगा, 23 गुना 23 एक संक्या का भार निकाल देंगे, 23 तो मतलब की 529 का बर्गमुल कित्ता हो जाएगा, 23 हो जाएगा तो इस चुडेंट का हमें बर्गमुल ज्यात करना है अब आज़े गुनान खनविदी द्वारा तो इस्टूदेंट देखिए 2 का भाग लगाएंगे 882 दो का लगाया 449, 440 में फिर 3 का जाएगा 143 का जाएगा 49, 7 का जाएगा 7 बार, 7 में 7 का जाएगा एक बार, उतार देंगे जोडे, एक-एक संग्या भार निकालेंगे 2 गुना 3 गुना 7, मतलब कि 42, पिर इस्टूदे स्टूदेंट्स हमारा भाग विदी द्वारा वर्ग मुल निकालना, यह स्टूदेंट्स काफ़े टिपिकल होता है, आप बहुत ज्यादा समझ की आवश्क्ता होगी, इस्टूदेंट देखिए 625 है, इसमें क्या होता है, इस्टूदेंट दो-दो के जोड़े बनते हैं, इकाई से स्टार्ट करते हैं, तो 625, फिर यहां पर क्या हो जाएगा, 06, यहां पर 0 से लगाए ताकि 2 का जोड़ा बन जाए, तो स्टूदेंट्स देखिए, 06, 06 मतलब कि 6 के सबसे पास में वर्ग कौन सा है, जो से छोटा हो, वर्ग, 6 से छोटा वर्ग कौन सा हो जाए मतलब कि 2 गुना 2 करने पर क्या आता है, चार आता है, इसी 2 को उपर लिख देंगे, और इन दोनों को प्लस कर देंगे, चार आ जाएगा, फिर स्टूदेंट्स देखिए, यह 5 कैसे है, मैं आपको बता रहा हूँ, यहां से हम ने उपर से नीच उतारा, तो 06 में से 4 गए 225 या फिर 225 चोटा कौन सा वर्गमूल है, जो इसके विक्कुल पास में है, तो स्टूदेंट्स, 45 है, जैसे कि यहां पर 4 लिखा हुआ है अलड़ी, आप 41 करेंगे, यहां पर जो संक्याब लिखते हैं, उसी संक्या से इसका गुना भी होता है, तो स्टूदेंट्स क्या आजाएगा, एक और यहां पर 41 ही आएगा, तो मतलब कि 225 के पास में नहीं आया, इसी परकार से 42 करेंगे, किस्ता आजाएगा, 22 ही आजाएगा, वो ही पास में नहीं है, फिर स्टूदेंट्स, 43 किया आपने, 3 तिया 9, 3 चोग 12, 119 आया, यही पास में नहीं है, फिर देख हम 25, दो आसिल की 45, 20 और 22, 225, मतलब कि आ गया, पांच बर करते हैं, तो आ रहा है, तो हम 5 लिख देंगे, 5 नीचे लिखते हैं, उपर 5 लिखते हैं, तो 45 पंजे, 225 आया, मतलब कि 0 आ गया, तो क्या हो गया, इस्टूदेंट उपर अली, जो हमारी आई है, यह क्या हमारा भागफल विदी द्वारा वर्गमुल निकाल लिया गया है, 625 का, 625 का भागफल विदी द्वारा किता आ जाएगा, इस्टूदेंट्स, 25 आ जाएगा, इसी इसाब से हम प्रश्णों को सॉल्व करेंगे, इस्टूदेंट्स, हमको निम्न प्रश्णे सॉल्व करने, 0.9, 12 14.25 42.25 और 14884 इन सभी का आपको विकुल डिटेल में आपको बताने वाला हूं कि बहुत सारे लोगों ने कारे बतर दाले कि किसी ने इसको समझाया नहीं है और कहिए उन्हें गलत आदि समने गलत डाल रखाई स्टुडेंट्स तो आप देखेगा सबने गलत डाल रखाई कि देखे जीरो नो जीरो पॉइंट नो है यहां पर आप जीरो यहां पर लिखेंगे दो दो की जोड़े बनाने में कातर पहले ही तो यहां पर जीरो जीरो और यहां पर क्या लाया है नो तो नो के बाद में क्या जीरो लगा देंगे स्टुडेंट्स दो की जीरो बन गए ठी जीरो जीरो में कुछ नहीं होगा तो यहां पर जीरो लिखा point के point लगाया है यहां पर हमारा 90 है अब 90 के 90 या फिर 90 से कम सबसे pass में वर्गमूल कौन सा होता है students सबसे pass में वर्गमूल होता है 81 81 कैसे बनता है 9-9-1-80 तो यहाँ पर 9 लिख देंगे 9-9 का गुना किया तो 1-80 आया तो इस्टुइंट यहाँ पर क्या आया गया 1-80 आया गया 9 उपर लिख दिया आपने point के बाद में इन दोनों को जोड देंगे 9-2-18 हमने 1-80 लिख दिया इस्टुइंट पॉइंट के बाद में 0-0 और भी हो सकते हैं तो हमें 2 दसमलफ तक निकालना है तो हमें 1-0 का सेट और लिख देंगे यहाँ पर किता हो गया? 900 हो गया और 90 में सिख्या सी गए ते 9 900 बन गया इस्टुइंट और यहाँ पर 9 जोड़े 18 अब इस्टुइंट्स 18 में ऐसा क्या करें? कि इसके पास में संख्या पहुंच जाए अगर आप 5 लिखेंगे तो उपर पहुंच जाएगी इस्टुइंट्स तो 4 लिखेंगे तो किता आ जाएगा 736 आएगा इसको क्या करना है? जोड़ देंगे 188 घटाएंगे 164 हमें आगे करने एक जरूत नहीं है क्योंकि हमें 12 दिसम्रम निकालने है तो 0.94 उत्तर आ जाएगा मतलब कि 0.9 का वर्गुल किता हो जाएगा भाग विजद्वारस वाल करने पर 0.94 अगला देखिए इसम्रेंट 12.25 इसम्रें आपको विजद्वारस समय में आ जाएगा देखिए दो-दो जोड़े बनाने हमें जोड़े बने भी मिले हैं तो क्या लिखा हमने 12.25 लिखा अब देखिए 12 के 12 या फिर 12 से छोटा वर्गुल कौन था होता है इसम्रेंट 9 होता है 9 के बाद होता है 16 जो की क्या हो जाएगा बड़ा हो जाएगा 12 से तो हम क्या लिखेंगे 9 लिखेंगे या पर 9 लिख दिया 9 बना कैसे 3 तीन तीन नो जोड़ा 6 आया 3 उपर लिख दिया 3 तीन तीन नो हमें, एक से लेके आप तयारी करेंगे, एक बार एकसाठ आएगा, दो लगाएंगे दो में दो कब गुना किया dar किता अगएगा इक स्ट्टुटेंट्स एक स्टॉबिस आएगा तीन का खरेंगे, चार का करेंगे, पांच का खरेंगे पांच का जैसी करेंगे स्टुडेंट 325 से पहुंच जाएंगे आप तो मतलब कि 5 बार जाएगा तो 5 लिखेंगे आप 325 क्रॉस हो जाएगा और उपर 5 लिख देंगे मतलब कि 12.25 का वर्गमुल किता आएगा 3.5 आएगा सबने गलत किया स्टुडेंट्स यह आप कोई भी यूट्यूब पर देख लेड़ा किसी ने वक्षिट दा लिए देखिए अगला देखिए 42.25 वही विदी करेंगे 42.25 में 42 से पहले सबसे छोटा वर्गमुल क्या है इस्टुडेंट्स 36 से 666 बढ़ा क्या आता है साथ गुना साथ करते हैं तो 49 पहुंच जाता है जो की 42 से बढ़ा है तो क्या लगए 6 गुना 6 करेंगे 36 6 किया यहां पर 6 लिखा बीचे पॉइंट लिख दिया इन दोनों को जोड़ दिया 12 42 पे 36 और जोड़ा नीचे उता दे क्या बना 625 अब यहां पर इस्टुडेंट्स देखिए 12 है अब बारा में ऐसा क्या करें कि 625 पर पहुंच जाएं तो हम 625 पर पहुंच जाएंगे तो कि 625 पर पांच बढ़ा पांच लिख दिया उपर 6.5 हो गया मतलब कि 42.25 का बर्गमुल क्या हो जाएगा चुडिन 6.5 हो जाएगा अगला देखिए स्टुडेंट्स 14884 कि देखि अकेला बच गया आगे जीरो लगा दीजिए ठीक है जीरो एक है एक में एक बार ही जाता है कि कन्फिज नहीं होना है स्टुडेंट्स आपको एक बार गया एक लिख दिया आपने एक और एक दो गए इन दोनों को घटाएंगे जीरो बचेगा उपर से एक जुड़ा उतारा 48 आगया यहाँ पर दो है 48 के पास में पहुँचना है स्टुडेंट्स तो दो में क्या करेंगे एक करेंगे एक किस आएगा दो करेंगे कित्ता आगया इस्टुडेंट्स 42 आगया जो की क्या है wow चोओ आगया इस दो बढ़ा हो जाता है इस लिख स गुना करेंगे कित्ता आजएगा पहले एक बार गया फिर दो बार गया ठीक है पतलब कि हमारा उत्तर क्या हो गया बारा हो गया और आगे और करना है इस्टुटेंट्स हमें तो देखिए इसको जोड़ देंगे 22 प्लस दो 24 48 में 44 गये तो चार बचे उपर से एक जोड़ा अर उताना है हमें 84 का तो 484 बन गया अब इस्टुटेंट्स क्या करेंगे यहाँ पर बचा हमारे पास 24 24 में ऐसा क्या करें कि 484 बंजाए दो 2 से गुना कर देंगे students 2 यहाँ पर लेखेंगे 2 यहां पर लेखेंगे तो क्या बन जाएगा students 484 बन जाएगा students उपर क्या आजाएगा दो आजाएगा दोसे गुना क्या है? मतलब की 122 उत्तर आया इसका, यहापे आपको 122 लिखना है, यहापे 122 लिखना है, मतलब की 14,884 का वर्ग मुल क्या है, students, 122 है, इसका उत्तर जरूर लिख दीजिए कि students, आपको ऐसे क्से उत्तर आना है, 122, मैं आपको समझा दिया है, इसी प्रकार से समझाया जाता है, students, तो टिपिकल होता है, पिर भी आप समझेंगे दो-तिन बार, तक वो समझ में आ जाएगा, तो students, यह था पूरा solution आपका वर्ग, आपके वक्षीट नमर तीन का, तो जुड़े रहे हैं, चैनल से लाइक करें, सेयर करें, सस्क्राइब करें, थरने बाद झाल